तो ये देखिए, ये emergency light है जो कि बहुत ही गजब का है। अभी हम आपको इसको कनेक्शन करके दिखाएंगे। ये ऑप्टिमल लाइट है, मतलब ऑप्टिमल कंपनी का है ये, और ये emergency light बहुत ही ज़बरदस्त है। इसको हम लाइव टेस्ट करके आपको दिखाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं दो एलईडी लाइट लगा हुआ है इसमें, एक ये है और दूसरा ये है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक एसी का एक इंडिकेटर दिया हुआ है और एक टेस्ट बटन दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम आपको ओपन करके दिखाएंगे इसके अंदर क्या इक्विपमेंट्स है। तो इस तरीके से दोनों साइड से हम इसको ओपन करते हैं और जब इसको ओपन करके हम देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सर्किट है यहाँ पे और एक बैटरी लगा हुआ है और यहाँ पे एक सर्किट है। सर्किट में आप देख सकते हैं लाइन है, न्यूट्रल है और अर्थ पॉइंट है। तीन टर्मिनल है जिसमें हम आपको कनेक्शंस करके दिखाएंगे और लाइव टेस्ट करके भी दिखाएंगे कि ये किस तरीके से ऑपरेट होता है। तो सबसे पहले हम इसको कनेक्शंस करेंगे। ये रेड कलर का इस बैटरी का इस पॉइंट को हम इसमें इस तरीके से लगाएंगे। उससे पहले हम इसको कनेक्शंस करते हैं कि किस तरीके से कनेक्शंस करेंगे। एक वायर लेंगे और हम इसको ला-, लाइन में कनेक्ट करेंगे एल में। दूसरा वायर लेंगे और इसको हम न्यूट्रल में कनेक्ट करेंगे एन में। इस तरीके से हम इसको न्यूट्रल में एन में कनेक्ट कर देंगे। तो जैसा कि अभी आपने देखा, एक वायर को हमने लाइन में कनेक्ट किया है और दूसरे वायर को हमने न्यूट्रल में कनेक्ट किया है इस तरीके से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हम रेड टर्मिनल बैटरी का है वो कनेक्ट कर रहे हैं। रेड टर्मिनल हमने कनेक्ट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, एसी सप्लाई को ऑन करेंगे। जैसे एसी सप्लाई हम ऑन करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं एसी सप्लाई का इंडिकेटर ऑन हो जाएगा और हमारा बैटरी चार्जिंग मोड में चला जाएगा। अब यहाँ पे टेस्ट करके देखेंगे, जैसे आप टेस्ट करेंगे वैसे यहाँ पे ये ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे ये समझ में आता है कि अगर हमारा सप्लाई जो है वो अगर ऑन रहेगा तो ये हमारा emergency light ऑफ रहेगा, और जैसे हमारा सप्लाई कट ऑफ होगा ऑटोमेटिकली ये ऑन हो जाएगा। यहाँ पे टेस्ट करके इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये हमारा कनेक्शन पूरी तरीके से सही है। और जिस तरीके से अगर हम यहाँ पे एसी सप्लाई को ऑफ करते हैं वैसे ही तुरंत ये हमारा emergency light ऑन हो जाएगा। एसी सप्लाई अभी हम ऑफ कर रहे हैं। यहाँ पे हम जैसे मेरा एसी सप्लाई कट ऑफ होता है वैसे यहाँ पे मेरा लाइट ऑन हो जाता है, और जिस तरह जैसे ही एसी सप्लाई आएगा वैसे ही मेरा लाइट ऑफ हो जाएगा और मेरा बैटरी चार्जिंग मोड में चला जाएगा।
तो यहाँ पे एसी सप्लाई इंडिकेट कर रहा है। तो फिर अगर हम एसी ऑफ करते हैं, कट ऑफ हो जाता है एसी सप्लाई, तो ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। फिर अगर एसी सप्लाई हम ऑन कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। तो ये वहाँ पे काम आएगा जहाँ पे हमारा पावर सप्लाई कट ऑफ हो जाएगा, वहाँ पे ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। अगर मेरा पावर सप्लाई कट ऑफ हो गया है तो ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, अगर पावर सप्लाई वापस मेरा आ जाएगा तो ये बैटरी चार्जिंग मोड में चला जाएगा।